शहर की ताज़ा खबरें देखने के लिए INBCN News को यूट्यूब पर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें। नागपुर के मुख्यपायलट कॅप्टन दीपक वसंत साठे की विमान दुर्घटना में मौत हुई है। दुबई से कोझिकोड रनवे पर विमान उतारते समय हाईवे पर विमान फिसलने से विमान के दो टुकड़े हो गए। इस दुर्घटना में तकरीबन 18 यात्रियों की मौत हो चुकी है। मुख्यपायलट कॅप्टन दीपक वसंत साठे इनका पार्थिव नागपुर न लाते हुए पार्थिव को मुंबई में अंतिम संस्कार के लिए भेजा गया। ऐसी जानकारी उनके परिवार के सदस्य ने दी है। पूरा परिवार शोकाकुल है। इस बीच राज्य के गृह मंत्री अनिल देशमुख इन्होंने उनके परिवार को सांत्वना भेंट दी है। एयर इंडिया एक्सप्रेस का एक विमान शुक्रवार को केरल के कोझिकोड एयरपोर्ट के रनवे पर फिसलने के बाद ही दो हिस्सों में टूट गया। मृतकों में मुख्यपायलट कॅप्टन दीपक वसंत साठे और उनके सह पायलट अखिलेश कुमार भी शामिल थे। दुबई से 190 लोगों को लेकर आ रहा एयर इंडिया एक्सप्रेस का हवाई जहाज केरल के कोझिकोड रनवे पर फिसलने के बाद दुर्घटनाग्रस्त हो गया। विमान रनवे पर फिसलने के बाद खाई में गिर पड़ा और दो हिस्सों में टूट गया। इस हादसे में अब तक 18 लोगों की मौत हो चुकी है। बता दें कि कैश विमान को डिजिटल फ्लाइट डेटा रिकॉर्डर बरामद कर लिया गया है। इसके मदद से डेटा डिकोड कर हादसे के कारणों की सही जानकारी पता लगाई जा सकती है। नागपुर में जैसी यह खबर आई, भरतनगर के पुरानिक लेआउट में खलबली मच गई। साठे के निवास स्थान पर रिश्तेदारों का तांता लगा था। मृतक की मां नीला, उम्र तिरासी, इनका आज ही जन्मदिन था। दीपक के पिता कर्नल वसंत साठे, उम्र सत्यासी, रिटायर्ड कर्नल है। जब कैप्टन दीपक हवाई जहाज को रनवे पर नीचे उतार रहे थे तब मौसम खराब था। रनवे 35 मीटर का था जो सीधी ढलान पर था और आगे गहरी खाई थी। रनवे की ठीक से मरम्मत नहीं की गई, जिससे यह हादसा हुआ। इस हादसे में कुल 190 यात्री सफर कर रहे थे, जिसमें से 18 यात्रियों की मौत हो चुकी है। जब हवाई जहाज नीचे उतारा जा रहा था तब समझबूझ के साथ कैप्टन दीपक ने इंजन और पेट्रोल बंद कर दिया था और हवाई जहाज को रनवे पर उतारने की कोशिश की। यदि समय के चलते दीपक हवाई जहाज का इंजन बंद नहीं करते तो 190 यात्री सभी हादसे में जलकर खाक हो गए होते। राज्य के गृह मंत्री अनिल देशमुख सांत्वना देने साठे इनके घर पहुंचे और उन्होंने साठे परिवार को सांत्वना दी।
ऐसा है, बहुत ही दुखद घटना कल घटी है कि हमारे जानबाज विंग कमांडर दीपक साठे, इनकी कल कैलीकट में जो एयर क्रैश हुआ उसमें दर्दनाक मौत हो गई। उनके माता पिता को मैं आज यहाँ पे मिलने आया था। आज ही उसके दीपक साठे के माता का आज तिरासीवा जन्मदिन था और आज ही उनके घर वालों ने सुबह सुबह उनको ये वार्ता दी।
लेकिन उन्होंने जब उनके पूरे परिवार से हमने बात की, उन्होंने एक सुझाव रखा है। उनका लड़का तो चले गया, उसका तो दुख तो है ही, सभी को दुख है उसका, लेकिन उन्होंने एक सुझाव रखा है कि जो भी इंडिया में इस प्रकार के कैलीकट जैसे टेबल टॉप एयरपोर्ट है कि जहाँ पे एरोप्लेन लैंड होने के बाद में, स्किड होने के बाद में उनको कोई गुंजाइश नहीं रहती, उस प्रकार के एयरपोर्ट है। इसका सिविल एविएशन डिपार्टमेंट ने आगे जाके इसका विचार करना चाहिए, इस प्रकार की भावना उन्होंने व्यक्त की। इसके बारे में अभी केंद्र शासन के आ, उनका यह सब्जेक्ट है, फिर भी हम जो सिविल एविएशन मिनिस्टर है उनसे ज़रूर इसके बाद में उनको चिट्ठी लिखेंगे, उनसे बात करेंगे।
इस हादसे के बारे में साठे परिवार के भाभी और दीपक के भाई ने जानकारी दी।
एयर इंडिया एक्सप्रेस का एक विमान केरल से कोझिकोड इस रनवे पर आ रहा था कि अचानक में फिसलन हुई और फिसलते ही वो जो हवाई जहाज़ है वो नीचे खाई में गिरा, जिसके चलते दो टुकड़े हुए और इसके अंदर नागपुर के मुख्यपायलट दीपक वसंत साठे और साथ ही साथ उनके सह पायलट अखिलेश कुमार, इन दोनों की मौत हो चुकी है। एक सौ चौरानवे लोग हवाई जहाज में सफ़र कर रहे थे, जिसमें से अठारह लोगों की मौत हो चुकी है। नागपुर में इस पार्थिव को लाने की बात कही कही जा रही है। उनके माता-पिता काफ़ी सदमे में हैं, पूरे परिजन सदमे में हैं। ऐसे में दीपक जी की भाभी हमारे साथ में हैं, उनसे बात करेंगे। मैम, ये बताइए, क्या कहना चाहोगे आप आज के इस?
ये तो बहुत बड़ी शॉकिंग न्यूज़ है हमारे लिए। अभी 11 मार्च को हम लोग मिले थे, अच्छी हमारी पूरी फैमिली गैदरिंग हो गई थी। एक बहू आई है अभी हमारे घर में, तो उसके लिए हम लोगों ने वेलकम पार्टी अरेंज की थी यहाँ पे। 11 मार्च को वो प्रोग्राम हुआ हमारा, बस that was the last meeting with Deepak Deepak दादा। उसके बाद तो डायरेक्टली न्यूज़ ही आ गई कि वो रहे नहीं है अभी, और हम लोग तो यकीन ही नहीं कर पा रहे हैं। और it is very much horrible और शॉकिंग न्यूज़ फॉर अस।
दीपक जी के भाई भी हमारे साथ में हैं, उनसे भी जानना चाहेंगे। सर,
एक्चुअल में बहुत मिलनसार थे हमारे पूरे फैमिली में। वो आते थे इधर तो हम लोग सब एंजॉय करते थे, क्योंकि वो एक तो आना उनका बहुत कम होता था नागपुर में, क्योंकि बाहर में मैक्सिमम रहते थे। ये पहले एयरफोर्स में थे तो बाहर थे, फिर एयर इंडिया में तो भी वो बाहर रहते थे, उसके कारण रहना बहुत कम होता था। और जब भी आते थे तो एक पार्टी अरेंज करते थे, कभी हम लोग सब मिल के कुछ ना कुछ ऐसे फैमिली गैदरिंग करते थे, ऐसा कुछ चालू रहता था।
सर, अब दीपक जी के जो माता-पिता है उनकी उनका स्वास्थ्य कैसे चल रहा है?
दीपक के दीपक जी के माने मेरे चाचा चाची का पहले दो महीने पहले काफ़ी उनकी तबीयत बहुत ख़राब हो गई थी, यानी उनको हम हॉस्पिटल में पंद्रह दिन एडमिट, दोनों एडमिट थे। अभी उसके बाद अभी ठीक है, चने उनको वीकनेस है दोनों, अभी एज भी बहुत ज़्यादा है, 87 और एटी, 83। अभी आज ही उनका चाची का जन्मदिन हुआ है, आज उनकी अभी तबीयत ठीक है।
सर, आखिरी के सवाल मेरा ये था कि पार्थिव नागपुर लाने की बात कही जा रही थी, क्या कहना चाहोगे, क्या रोशनी डाल रहे हो इस विषय पर?
मेरे ख्याल से नागपुर आएगा नहीं पार्थिव, क्योंकि नागपुर वो उनके अभी, मेरी भाभी अभी भी बॉम्बे में ही है और वो बॉम्बे में ही, और उनकी मेरी एक सिस्टर है जो उनकी बहन है बड़ी वाली और छोटी, वो भी बॉम्बे में ही है। उनके जीजा जी है वो भी बॉम्बे में ही है। सब बॉम्बे में होने के कारण नागपुर में अभी और corona के कारण भी नहीं आ सकते नागपुर में।
तो उनका अंतिम संस्कार क्या मुंबई में किया जाए?
हाँ, उनका जहाँ तक है, मेरे अभी तक जो हमको मिला है, हमारी क्लियर बातचीत नहीं हो पा रही है, पर जो जहाँ तक है सवाल कि बॉम्बे में ही होगा उनका अंतिम संस्कार।
बातचीत नहीं हो पा रही है हमारी उनसे।
तो आप थे सुनील साठे, जिन्होंने बात करते हुए ये कहा कि मुंबई में लगभग अंतिम संस्कार हो जाएगा, क्योंकि नागपुर को देखते हुए मुंबई काफ़ी नज़दीक, रिश्तेदार भी वहाँ पे है। ऐसे में नागपुर के इस भरतनगर के उनके मकान में INBCN की टीम है, उनके माता-पिता से भी मिलना चाहा, लेकिन उनका स्वास्थ्य अभी नहीं, क्योंकि वे काफ़ी सदमे में हैं। एक बात मैं बता दूं कि जो दीपक आज जिस दुर्घटना में उनकी जो मृत्यु हो चुकी है, आज उनके माता का नाम नीला है और उनका तिरासीवां जन्मदिन आज ही के दिन था, जिसकी शुभकामनाएं देने के लिए कुछ घर के परिवार वालों ने वार्तालाप भी की थी। मगर ऐसे में जिस प्रकार से ये दुर्घटना हुई है, काफ़ी दुर्भाग्यपूर्ण है। इस तरह की घटना नहीं होना चाहिए, मगर होनी अनहोनी को भला कौन टाल सकता है। अब यही एक बात कहना चाहेंगे कि भारत सरकार ने जिस प्रकार से आए दिन पायलटों की दुर्घटना में जो मौत हो रही है, वो पायलट तो चले जाता है मगर उनके परिवार वाले में काफ़ी सदमे में रहते हैं। ऐसे में भारत सरकार ने उन्हें जो कामकाज, उन्हें जो, उस जो मिलना चाहिए वो उन्हें ज़रूर देना चाहिए, चाहे चाहे नौकरी हो या राशि हो और या उनके बच्चों को कुछ अच्छा, उनका अच्छा जीवन समर्थन हो, इसलिए भारत सरकार ने ध्यान देना चाहिए। अब तक के शहर के कई पायलटों की इसी दुर्घटना में ऐसी मौतें हो चुकी है, लेकिन उनके परिजनों को न्याय नहीं मिला है। क्या अब की बार न्याय मिलेगा क्या, ये एक देखने वाली बात होगी। भरतनगर से कैमरा पर्सन सुभाष बुटले के साथ संजय मीरे, INBCN news, nagpur.